दोस्तों, इस वीडियो के अंदर बात करने वाले हैं कल के बाजार को लेकर क्या इंपॉर्टेंट लेवल्स रहने वाले हैं और आरबीआई और Russia की तरफ से अभी रिसेंटली कुछ बड़ी अपडेट निकल कर आ रही है। तो बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आज के दिन मार्केट में जो लेवल्स आपको बताए गए थे वही लेवल्स पूरी तरीके से आज के दिन हमें हिट होते हुए देखने को मिले। यानी कि आपको Telegram Channel से पहले ही अपडेट कर दिया गया था कि मार्केट में आपको एक गैप डाउन ओपनिंग देखने को मिल सकती है। तो सेम आज के दिन आपको मार्केट में लगभग 50 टू 80 पॉइंट से मार्केट गैप डाउन ओपन होते हुए देखने को मिला और आफ्टर 12 ओ क्लॉक यहां पर आपको शॉर्ट कवरिंग देखने को मिली, जिसमें इन्वेस्टर ने काफ़ी अच्छा पैसा भी बनाया। लेकिन जो रिटेल इन्वेस्टर यहां पर स्टॉप लॉस हंटिंग को नहीं जानते हैं, ऑपरेटर के इस गेम में यहां पर रिटेल इन्वेस्टर बहुत ज़्यादा ट्रैप हो जाते हैं, जिस कारण से जो लेवल्स आपको डेली बेसिस पर यूट्यूब चैनल पर, Telegram Channel पर शेयर करे जा रहे हैं, उन लेवल्स को आप बिल्कुल ध्यान में रख सकते हैं। अब बात करें कि आज के दिन मार्केट में आपको शॉर्ट कवरिंग क्यों देखने को मिली। सबसे पहले अगर बॉन्ड यील्ड की तरफ नज़र मारें तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो यूएस 10 ईयर बॉन्ड यील्ड के अंदर हमें काफ़ी अच्छे मूवमेंट देखने को मिल रहे हैं। यानी कि अभी भी हमें यहाँ पर US 30 year bond yield, US 10 year bond yield और यूएस 2 ईयर बॉन्ड यील्ड के अंदर अच्छी खासी यहाँ पर एक गैप डाउन देखने को मिल रहा है। वहीं अगर हम बात करें क्रिप्टो करेंसीज की, तो क्रिप्टो करेंसीज के अंदर आज के दिन मॉर्निंग से ही हमें काफ़ी बड़ी गिरावट देखने को मिल रही है। लेकिन इस गिरावट के पीछे की क्या वजह है, वो वजह अभी तक क्लियर नहीं हो पाई है। लेकिन अगर आप देखेंगे तो जितनी भी टॉप क्रिप्टो करेंसीज है, लाइक बिटकॉइन की बात कर लें, इथेरियम की बात कर लें, कार्डानो की बात कर लें, सोलाना की बात कर लें, डॉजी कॉइन की बात कर लें, सभी के अंदर हमें काफ़ी बड़ा डाउनफॉल देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पर अगर क्रिप्टो के अंदर इसी प्रकार की गिरावट में अगर मार्केट क्लोज होता है तो कल के दिन हमें इंडियन इक्विटी मार्केट के अंदर अगेन एक गैप अप ओपनिंग देखने को मिल सकती है। साथ ही साथ थर्ड और most important update, crude oil के प्राइसेस। जी हाँ दोस्तों, क्रूड ऑयल और ब्रेंट ऑयल के प्राइसेस में अभी हमें थोड़ी सी नमी देखने को मिल रही है। लेकिन आज ही के दिन ओपेक की जो मीटिंग यहां पर कंडक्ट हो रही है उसमें ओपेक की तरफ से कुछ बड़े आउटकम्स निकल कर आ रहे हैं, जिसके चलते Russia ने, जैसा कि आपको पता है, यूरोपियन कंट्रीज के अंदर लगभग जितना भी क्रूड ऑयल इंपोर्ट होता है वो लगभग 40% Russia से इंपोर्ट होता है। और Russia अगर बैन लगा देता है तो कहीं ना कहीं चीज़ें पूरी तरीके से हमें बदलते हुए देखने को मिल सकती है। तो उसी को लेकर ओपेक की तरफ से एक बड़ा स्टेटमेंट निकल कर आ रहा है, जो कि कल के दिन मार्केट को पूरी तरीके से हिट कर सकता है। वहीं चाइना की तरफ से मेटल सेक्टर को लेकर काफ़ी अच्छी न्यूज़ निकल कर आ रही है, जिस कारण से मेटल सेक्टर में हमें काफ़ी अच्छी तेज़ी भी देखने को मिल रही है। तो ओपेक की तरफ से जो न्यूज़ निकल कर आ रही है वो आप देख सकते हैं, oil prices fall as OPEC considers pumping more to make up for Russia. तो यहां पर ओपेक की तरफ से क्लियरली कहा गया है कि अगर Russia जो यहां पर क्रूड ऑयल की जो रिक्वायरमेंट अगर उसको फुलफिल नहीं कर पाता है, यहाँ पर अगर कुछ हमें रिस्ट्रिक्शंस देखने को मिलते हैं तो यहाँ पर जो पंपिंग है वो करी जाएगी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं this would allow countries such as Saudi Arabia and the United Arab Emirates to step in and ease a supply crunch that pushed global crude prices above 120 dollar per barrel. तो यहाँ पर ओपेक का जो अभी आपको कॉन्फ्रेंस देखने को मिल रही है, जो भी मीटिंग देखने को मिल रही है, इसके आउटकम्स भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेंगे कल के मार्केट के लिए। तो यहाँ पर लेट नाइट जो भी अपडेट निकल कर आएगी वो आपको Telegram Channel से अपडेट कर दी जाएगी। तो Telegram Channel को अगर आपने अभी तक ज्वाइन नहीं कर रखा है तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, जहां से कल के दिन भी आपको मार्केट के ओपन होने के पहले मार्केट के व्यू बता दिए जाएंगे और उसी के साथ में आपको यहां पर जो लेवल्स निफ्टी और बैंक निफ्टी के अंदर ध्यान में रखना है वो भी आपको Telegram Channel से शेयर कर दिए जाएंगे। अब बात करें कि आरबीआई के तरफ से क्या बड़ी अपडेट निकल कर आ रही है, तो जैसा कि आपको बताया कि नेक्स्ट ट्रेडिंग वीक में आरबीआई की मॉनेटरी पॉलिसी हमें कंडक्ट होते हुए देखने को मिल रही है, जिसमें जो रेपो रेट है वो अगेन इंक्रीज होते हुए देखने को मिल सकती है। तो यहाँ पर आरबीआई की इसी मॉनेटरी पॉलिसी, इसी रेट हाइक को लेकर यहाँ पर पॉल हमें देखने को मिल रहा है, जिसमें जो आउटकम्स निकल कर आए हैं काफ़ी ज़्यादा शॉकिंग है। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर एक्सपेक्टेशंस जताई जा रही है कि आरबीआई लगभग 25 से 75 बेसिस पॉइंट तक यहाँ पर इंटरेस्ट रेट को हाइक कर सकता है और वही इंटरेस्ट रेट साल के आखिरी तक लगभग आपको 100 बेसिस पॉइंट से भी इंक्रीज होते हुए देखने को मिल सकती है। और अगर ऐसा होता है तो आपको मार्केट में काफ़ी बड़ी वॉलेटिलिटी आते हुए देखने को मिल सकती है। तो नेक्स्ट ट्रेडिंग वीक मार्केट के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, या यूं कहूं कि इस वीकेंड में जो भी अपडेट्स निकल कर आएगी वो डायरेक्ट आपको मार्केट के दिन बाजार को हिट करते हुए देखने को मिलेगी। तो सैटरडे, संडे और मंडे के दिन आपको मार्केट की हर एक अपडेट्स के ऊपर, हर एक इंपॉर्टेंट न्यूज़ के ऊपर नज़र बनाए रखनी है, क्योंकि उसी के अकॉर्डिंग आपको नेक्स्ट ट्रेडिंग वीक में मार्केट पूरी तरीके से ट्रेड करते हुए देखने को मिलने वाला है। चलिए अब बात कर लेते हैं कल के दिन के लिए निफ्टी के और बैंक निफ्टी के क्या इंपॉर्टेंट लेवल्स रहने वाले हैं। तो अगर निफ्टी की बात करें तो निफ्टी 50 के अंदर कल के दिन जो इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस रहेगा वो रहेगा सोलह हज़ार सात सौ रुपये का। सोलह हज़ार सात सौ के ऊपर अगर निफ्टी ओपन होता है तो हम यहाँ पर सी लेने वाले हैं, उसके पहले हम सी नहीं लेंगे। और अगर गैप डाउन की बात करें तो यहाँ पर जो इंपॉर्टेंट लेवल से जहाँ से मार्केट एक नहीं, दो नहीं बल्कि तीन बार रिवर्ट होते हुए हमें देखने को मिला है, वो है सोलह हज़ार पाँच सौ बीस का। सोलह हज़ार पाँच सौ बीस के स्टॉप लॉस को आपको ध्यान में रखना है और सोलह हज़ार सात सौ रुपये के रेजिस्टेंस को ध्यान में रखना है। अगर इस रेंज से बाहर मार्केट निकलता है तभी हम यहाँ पर कॉल या फिर पुट लेने के बारे में सोचेंगे। अगर निफ्टी बैंक की बात करें तो निफ्टी बैंक के अंदर आपको ये रेंज ही देखने को मिल रही है, इसी में निफ्टी बैंक आपको कंसोलिडेट करते हुए देखने को मिल रहा है, जिस कारण से यहाँ पर अगर कल के दिन मार्केट 35,750 से ऊपर निकलता है, जी हाँ दोस्तों 35,750 के ऊपर अगर मार्केट कल के दिन गैप अप ओपनिंग बनाता है तब हम यहाँ पर सी लेंगे। और यहाँ पर अगर डाउनसाइड की बात करें तो यहाँ पर अगर पैंतीस हज़ार चार सौ अस्सी के नीचे अगर मार्केट जाता है तो हम यहाँ पर पी लेने वाले हैं, यानी कि पुट लेने वाले हैं। तो इन लेवल्स को आप अपने चार्ट पर भी ड्रॉ कर सकते हैं। साथ ही साथ में यहाँ पर कल के दिन जो भी मार्केट के इंपॉर्टेंट लेवल्स रहेंगे, ग्लोबल मार्केट की लेट नाइट आज के दिन जो भी अपडेट्स निकल कर आएगी उसके अकॉर्डिंग मार्केट कल कैसा ओपन होगा वो आपको कल Telegram Channel से मॉर्निंग में बिफोर मार्केट ओपन बता दिया जाएगा। तो Telegram Channel को अगेन कहना चाहूँगा, ज्वाइन करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। वहाँ से आपको काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट्स भी मिल रहे हैं, real time information stock market की प्रोवाइड करी जा रही है। साथ ही साथ वहाँ पर प्राइस एक्शन स्टॉक्स भी आपको बताए जा रहे हैं, जिनका इंट्राडे में आप काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट उठाकर काफ़ी अच्छा प्रॉफिट भी अर्न कर सकते हैं। उम्मीद है आपको वीडियो और अपडेट पसंद आई होगी। साथ ही साथ अगर आपने अभी तक इंडिया के लार्जेस्ट प्लेटफॉर्म Upstox के ऊपर अपना फ्री डीमैट अकाउंट ओपन नहीं करा रखा है तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, जहां से आप अपना demat account within a four hours open करा सकते हैं। सिर्फ चार चीज़ें आपको रेडी रखना है, आपका पा-, आपका पैन कार्ड, आपका आधार कार्ड, आपका फोटो और आपका सिग्नेचर। आपका जो डीमैट अकाउंट है वो within a four hours open हो जाएगा और आप मार्केट में अपनी ट्रेडिंग और इन्वेस्टिंग की जर्नी को स्टार्ट कर सकते हैं। यदि आपकी इस वीडियो से रिलेटेड कोई क्यूरी है तो आप नीचे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर पूछ सकते हैं, या फिर आप हमें डायरेक्ट मेल भी कर सकते हैं Bazar Ki Khabar at the rate Gmail dot com के ऊपर। Thank you for watching, have a nice day.